Hello friends, good evening and welcome back to my channel. जी हाँ, गुड इवनिंग इसलिए क्योंकि आज का ये व्लॉग जो है वो मैं आ, शाम से मैं शुरू कर रही हूँ। शाम भी नहीं, इनफैक्ट ये रात के आठ बज रहे हैं और यहाँ पे जो है हम लोग का डिनर जो है, डिनर की तैयारी चल रही है। सुबह के टाइम में, एक्चुअली शाम के टाइम में आज मैं थोड़ा मार्केट चली गई थी, आ, इस वजह से जो है, और दिन के टाइम में अभी जैसे सबको पता है बच्चों के जो है पेपर शुरू हो गए हैं, तो बेटी का जो प्रिपरेटरी लीव था तो मैं उसके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए मैंने आज सुबह जो है मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई, इसलिए मैंने जो है इस टाइम से शुरू किया है। तो आज रात के मेन्यू में है, लंच में हमने बनाया था चिकन, तो बस चिकन जो है वो रात के लिए भी थोड़ा ज़्यादा करके ही बना लिया था, सो दैट कि मैं रात के टाइम पे भी जो फ्री रहूँ। और नेक्स्ट डे जो है इसका एग्ज़ाम था तो हाफ़ डे था, पर साढ़े ग्यारह बजे इनकी छुट्टी होगी, तो साढ़े और साढ़े दस बजे जो है लंच का टाइम होता है, इनका ब्रेक टाइम होता है, इसलिए हम हमें लंच मुझे लंच भी देना पड़ेगा। तो रात को ही जो है मैं इसके लंच की प्रिपरेशन भी जो मैं करके रख लेती हूँ। और इसे मैं दूँगी मैं आलू पराठा, जिसका मैं स्टफिंग जो है अभी मैं प्रिपेयर करके रख लूँगी, और आटा भी जो है मैं सान के रख लूँगी, सो दैट कि मुझे मॉर्निंग में जो है ज़्यादा टाइम ना लगे, क्योंकि मुझे उसे भी तैयार करना रहता है, लंच पैक करना रहता है। तो ये सब की वजह से जो है रात को ही जो मैं आधे से ज़्यादा काम मैं जो है निपटा के मैं रख लेती हूँ, ताकि मॉर्निंग में जो है किसी तरह से हड़बड़ी ना हो और कोई चीज़ भी मैं ना भूलूँ, क्योंकि हड़बड़ी में अक्सर जो है काम हमेशा जो है गड़बड़ी होता है, हड़बड़ी का नाम है गड़बड़ी। तो मैं जो रात को ही जो है सारे काम, सारी तैयारी मैं ऑलमोस्ट जो है नाइन्टी परसेंट काम मैं करके ही मैं सोती हूँ। तो अभी जो है ये रोटी बन रही है मेरी यहाँ पे, और उधर जो है मेरा चिकन भी मेरा गरम हो रहा है, इंडक्शन पे मैंने बैठा दिया है। और ये जो है ये बनने के बाद रोटी बना के फिर आलू उधर मैंने उबाल लिए थे, बस मसाले के साथ जो है इसको फ्राई करना है। और हाँ, हमारे यहाँ पे जैसे ना आलू पराठा ना फ्राई करते हैं थोड़ा, जैसे आलू उबाल लिया और फिर उसको मसाले में जो है प्रॉपरली जो है उसे फ्राई करते हैं मसाले के साथ। यहाँ पे मैंने पहली बार यहाँ पे आके ही एक्चुअली मुझे पता चला था कि आलू जो है जैसे यहाँ पे ना कच्चे जैसे खाते हैं, सिर्फ उबाल के उसी में मसाला दे के जैसे यहाँ के लोग खाते हैं, ये चीज़ मैंने यहाँ पे आके ही मैंने देखा था, हमारे वहाँ पे मैंने नहीं देखा था। तो हर जगह का अपना अपना कल्चर होता है, अपना खान पान का तरीका होता है। तो मैं कच्चे आलू जिस तरह यहाँ के लोग जिस तरह से खाते हैं उस तरह से मैंने कई बार मैंने कोशिश किया पर मेरे से नहीं बना, वो हमेशा जो है वो फट जाता था और इधर उधर से निकल जाता है, तो वो मेरे बस का नहीं है मुझे लगता है।
इसलिए मैं जब भी बनाती हूँ, मैं हमेशा जो है आलू को उबाल के उसको मसाले के साथ अच्छे से उसको फ्राई कर लेती हूँ और उसके बाद ही जो है मैं आलू का पराठा बनाती हूँ। और एक दिन आलू का स्टफिंग वगैरह जो है मैं एक दिन पहले ही बना के रख लेती हूँ, क्योंकि फिर उसे ठंडा होने में टाइम लगता है। जब तक ठंडा ना हो फिर आप बेल भी नहीं पाओगे, नहीं वो आटे में के अंदर वो जाते ही जो है वो पूरी नमी छोड़ेगा और जो है वो चारों तरफ से वो फटने लगेगा। इसलिए एक दिन पहले ही जो है बना के रख लो आप, उससे जो है सुविधा होता है, काफ़ी सुविधा होता है काम करने में और इजी भी पड़ जाता है। तो चलिए अभी मैं जो है झटपट जो है ये डिनर की तैयारी मैं कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। रोटी मेरी यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट मेरी बन गई है और यहाँ पे जो ये देखिए ये आलू के पराठे का ये स्टफिंग यहाँ पे मैं तैयार कर रही हूँ। और इसमें जो करना कुछ भी नहीं होता है, थोड़ा सा बिल्कुल तेल लगता है, बिल्कुल थोड़ा सा, एक से दो चम्मच तेल। और चूँकि मैं लोहे की कढ़ाई में बनाती हूँ खाना, तो इसमें जो तेल और भी कम लगता है। मैं तो बोलूँगी सबको जो है इसी कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में ही जो है खाना बनाना चाहिए। ये नॉन स्टिक की ज़रूरत ही नहीं है, किसी भी तरह के नॉन स्टिक पैन, कढ़ाई किसी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये उससे भी बेटर है, ऑप्शन है। और यहाँ पे ये चिकन है, ये जो है ऑलमोस्ट ये तो गरम कर ही लिया था मैंने। और वहाँ पे जो ये जो आलू स्टफिंग का जो मसाला है वो मैं जो है सिर्फ इसमें नमक और थोड़ा सा हल्दी, जो कि बिना हल्दी के जो है हमारे में खाना नहीं बनाते हैं, थोड़ा नमक, हल्दी और थोड़ा सा भुना मसाला, बस और कुछ भी नहीं लगता है। अब उस आलू को जो है अच्छे से मैश करके जो है इसकी स्टफिंग जो है इस तरीके से तैयार कर लेनी है। बहुत जल्दी बन जाता है और थोड़ी देर इसको इसी में रख लूँगी, तो जब तक हम लोग डिनर करेंगे ख़त्म, तब तक जो है ये स्टफिंग भी जो है हमारा ठंडा हो जाएगा और मैं इसे जो है कंटेनर में रख के मैं इसे फ्रिज में रख लूँगी। तो बस मेरी जो आधे से ज़्यादा आटा मैंने सान ही लिया है, उसको भी मैंने फ्रिज में रख लिया है। और हाँ, आटे में जो है ऐसे मोस्टली पराठे के आटे में जो है थोड़ा सा ऑयल और नमक के साथ उसको सानते हैं, पर मैं ऐसा कुछ भी नहीं करती। मैं बस सिंपल इसी स्टफिंग में जो है थोड़ा सा नमक थोड़ा सा ज़्यादा दे देती हूँ और जिससे कि है उसमें नमक की कमी महसूस नहीं होती है। और यहाँ पे ये सब कुछ मेरा ये हो गया है, अब बस खाना जो है सर्व करेंगे। ये आटा जो है ये कल के लिए मैंने निकाल के रखा था, तो मैंने देखा कि ज़रूरत नहीं पड़ी तो फिर मैंने साना नहीं, दोबारा से रख लिया। और यहाँ पे ये खाना वगैरह जो है अब सर्व कर रहे हैं। और फिर बस डिनर जब तक उधर मेरा मसाला भी बन गया था और इधर जब तक मेरा डिनर हम लोग कंप्लीट करेंगे तब तक जो है हमारा मेरा मसाला भी जो है वो ठंडा हो जाएगा, फिर मैं उसे फ्रिज में रख लूँगी। तो चलिए जल्दी से जो है मैं डिनर कंप्लीट करती हूँ।
ये है फ्रेंड्स नेक्स्ट डे मॉर्निंग का वीडियो। यहाँ पे लंच मेरा इसका बन गया था, तो बस मैं अभी लंच ही जो है मैं इसके बैग में अंदर डाल रही हूँ और एक हाथ में कैमरा पकड़ के और दूसरे हाथ से काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए क्लिपिंग जो है थोड़ी आपको डिस्टर्बिंग सी आपको नज़र आती होगी, हिलती हुई शेकी क्लिप्स आपको वीडियोस नज़र आते होंगे। एनीवेज अभी ये टिफ़िन वगैरह जो है वो मैंने पैक कर दिया है, बस पानी की बॉटल भी मैंने रख दी है, चूँकि हाफ डे था इसलिए मैंने इसका छोटा बॉटल ही मैंने डाला है। और अभी जो है इसके बाद जो है मैं इसे तैयार करूँगी, मतलब इसके बाल वाल वगैरह जो है वो मुझे इसके बांधने हैं। बाकी ऐसे रेडी ये खुद ही हो जाती है, बाकी सारे काम ये खुद ही कर लेती है, बस ये कंघी वगैरह करना जो है, बाल बांधना, ये इससे नहीं होता है।
और ये मैं बाहर आई थी देखने के लिए क्योंकि हल्की हल्की सी ना बारिश जैसे जैसा ना मौसम हो रखा था, तो बस वो देखने आई थी। ऐसे बारिश स्टार्ट तो नहीं हुआ था, पर लग रहा था जैसे बारिश बारिश जो है शुरू होने वाली है, तो बस वही वेदर ही देखने आई थी। और फिर उसके अकॉर्डिंग जो है उसके बैग में फिर रेनकोट वगैरह भी डाल दूँगी, थोड़ा सेफ़ हो जाएगा इस वजह से। तो चलिए, बारिश तो हो नहीं रही है पर तैयारी तो करनी पड़ेगी। अभी मैं चलती हूँ अंदर घर के। लंच वगैरह तो पैक हो गया था, पानी की बॉटल बैग इसका रेडी था और अभी बस ये बाल बांधने ही रह गए थे मेरे, और बस ये बाल बांध लूँगी और फिर इसका जो है शूज़ वगैरह, ये सॉक्स वगैरह यही सब पहनना रह, रह जाएगा। और उधर हस्बैंड भी जो है अपना तैयार हो रहे थे क्योंकि उन्हें भी छोड़ना था, बेटी को छोड़ने जाना है, तो बस यही सब काम जो है रह गया है।
और उधर जो है फिर मैं अपनी दवाई फिर एज़ यूजुअल जो है मेरा रह गया था खाना, तो मैं ये बेटी यहाँ पे ये अपना ये तैयार हो रही है
और मैं अपने तब तक जो है मैं अपनी दवाई जो है जो मुझे खाली पेट लेनी है वो मैं ले लेती हूँ। बच्चे बड़े हो जाते हैं तो काफ़ी हेल्प मिल जाती है ना, क्योंकि आधे से ज़्यादा काम जो है वो खुद ही कर लेते हैं और बाकी जो काम रह जाता है वो बस हमें करना होता है।
तो फ्रेंड्स ये हो गई है रेडी और ये दोनों निकल चुके हैं। और मैं भी आ गई हूँ, सब लाइट फ़ैन वगैरह जो उधर के ड्राइंग रूम के यानी कि सामने वाले कमरे के बंद करके मैं भी आ गई हूँ इधर इन्हें बाई करने के लिए। ये देखिए यहाँ पे वो कार के सामने ये खड़ी है, ये रही रिशा हाथ दिखाते हुए। हम लोग जो है टॉप फ्लोर में रहते हैं यानी चौथी मंजिल में, तो यहाँ से देखिए कितना छोटा-छोटा लग रहा है, फ़ोन पे तो, तो ज़्यादा ही ज़्यादा ही मतलब छोटा लग रहा है।
तो फ्रेंड्स आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आप सबके साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।